हाय फ्रेंड्स, आप एच एस में जो दर्पण है उसमें मैं लॉगिन हो चुका हूँ।
तीन सौ लेबे करी।
लॉगिन होने के बाद आपको माई एप्लीकेशन में जाना है। माई एप्लीकेशन में जाइएगा, देखिए मैं माई एप्लीकेशन क्लिक किया। ये माई एप्लीकेशन होता क्या, आपने कितने कॉलेज में अप्लाई किए थे, ठीक है, आप जितने कॉलेज में भी अप्लाई किए थे उसमें आपका सिलेक्शन मिला है कि नहीं। देखिए ये पहला वाला में मुझे दिखा रहा है congratulation you have been selected, पहला मैं सिलेक्टेड हूँ। दूसरा कॉलेज में भी मुझे सिलेक्शन मिल चुका है। हाँ, ये तीसरा कॉलेज है, मैंने पांच कॉलेज में अप्लाई किया था। तो देखिए ये कॉलेज में मुझे वेटिंग लिस्ट में रखा गया है, ठीक है। ये देखिए ये कॉलेज में मुझे वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। हालांकि वेटिंग लिस्ट आ, जिसका रखा गया है उसे मिलने की चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डायरेक्ट दे दिया गया है, ना ही वेटिंग लिस्ट में है और ना ही सिलेक्टेड है, डायरेक्ट नॉट सिलेक्टेड। इस कॉलेज में मेरा चांसेस ही नहीं है, ठीक है, इस कॉलेज में मेरा चांसेस ही नहीं है। दूसरा कॉलेज में देखता हूँ, इसमें भी नॉट सेलेक्टेड है, तो यानी ये दोनों कॉलेज मुझे छोड़ देना पड़ेगा, कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। ये वेटिंग लिस्ट जिसमें है, इस कॉलेज में जाकर आप कांटेक्ट कर सकते हैं कि आप अपने कॉलेज के जो प्रिंसिपल है वहाँ पे जाइएगा, वेटिंग लिस्ट का आ, इसके बाद जो एडमिशन लेंगे वो लोग डिसीजन लेंगे कि क्या किया जाएगा, कितने स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट में आ रहे हैं और किसको चांस दिया जाएगा। तो इसमें चांस मिलने की आपको एप्ली जो अप्लाई किए थे एडमिशन मिलने की बहुत ज़्यादा चांसेस है, लेकिन जो नॉट सिलेक्टेड है उसमें कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। और यहाँ पे तो सिलेक्शन होने से ये तो आपका सिलेक्शन जिसका हो चुका है, आप डायरेक्टली यहाँ पे यहाँ पे दिया गया है आपका जो एडमिशन है रिक्वेस्ट एक्सेप्टेबल है, आप वहाँ पे जाके अपना जो भी डॉक्यूमेंट सबमिटेड किए थे वो कॉलेज में जाके सबमिटेड कर सकते हैं। तो बाय द वे आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर इसके बावजूद भी कोई क्वारी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर रहेगा, आप कॉल करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो बाय बाय, टेक केयर।